नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं next nine news. देश के सबसे पहले प्रधानमंत्री कौन थे ये तो आप लोग जानते ही होंगे, लेकिन उन्हें क्या पसंद था ये भी आप जानते होंगे, लेकिन उस चीज को लेकर कितना बहसबाजी हुई थी और देश में क्या हो रहा ये शायद दर्शकों को आपको पता नहीं होगा, जो आज हम आपको इस वीडियो में तफसील से बारीक से समझाने की कोशिश करेंगे। इतना ही नहीं, मौजूदा हालात में जो देश के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी और नेहरू जी को लेकर जो इतनी चर्चाएं बनी हुई है, जो न्यू पार्लियामेंट बना है उसमें जो लेकर बहसबाजी बनी हुई है, आखिर क्या चक्कर है कि जब नए संसद में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी होते हैं तो भी नेहरू जी का जिक्र करते हैं, नया पार्लियामेंट बनता है तब भी नेहरू जी को लेकर चर्चाएं होती हैं। क्यों ऐसा होता है दर्शकों? इसीलिए आज के इस खास वीडियो में हम आपको बारीक से समझाएंगे, एक एक कर समझाने की कोशिश करेंगे कि देश के पहले प्रधानमंत्री नेहरू जी के बारे में इतनी चर्चाएं क्यों होती हैं, जबकि कहा जाता है कि पूरे विश्व में, सिर्फ देश में नहीं, पूरे विश्व में सबसे लोकप्रिय नेता और सबसे खास प्रधानमंत्री हैं वो है नरेंद्र मोदी जी। फिर भाई नेहरू जी का नाम आरा क्यों गाते हैं? दूसरा जो सबसे अहम सवाल था कि नेहरू जी को सबसे ज्यादा क्या पसंद था, दर्शकों वो हम आपको इस रिपोर्ट में दिखाएंगे कि नेहरू जी को क्या पसंद था और क्यों जो है उनको लेकर एक खास दिवस भी मनाया जाता है, वो कौन सा है। और साथ ही साथ आज के मौजूदा हालात में नरेंद्र मोदी जी से या नेहरू जी से जो कंपैरिजन किया जाता है, आखिर क्यों, इसके पीछे का क्या लॉजिक है, ये हम बताएं। लेकिन इन तमाम सवालों का जवाब को एक खास रिपोर्ट से समझिए कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। सबसे बड़ा सवाल से शुरुआत करते हैं कि आखिर देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का जो है आखिर जन्म कब हुआ और उसके बाद से कैसे उन्हें एक ऐसी चीज जिससे उनको लगाव हो गया और उन्हीं चीज़ों पर देश में जश्न मनाया जाने लगा, बच्चे उनके सबसे प्यारे होने लगे। दर्शकों ये आज हम आपको इस तस्वीर में दिखाने की कोशिश करेंगे। आपने पहले ही देखा और अब आप इस रिपोर्ट से समझिए कि देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का जो जन्म है वो चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी में, जी हाँ अठासी अठारह सौ नवासी में हुआ था। उन्हें गुलाब के फूल बेहद पसंद थे, जो आप हमें अभी टेलीविज़न स्क्रीन पे देख रहे हैं कि एक तरफ मैंने देश के पहले प्रधानमंत्री नेहरू जी की तस्वीरें हमने लगाई हैं और बीच में आप देख रहे हैं कि बहुत सारे बच्चों की हमने तस्वीरें लगाई हैं जो अपने हाथ में गुलाब का फूल लेकर जो है वो है, जो आपने जिसको क्लिक कर अंदर वीडियो में आपने जो है आपने देखा होगा और अभी मुझे सुन पा रहे हैं आप। और एक तरफ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, जो उनका मैंने थोड़ा सा सॉफ्ट में लगाया है कि मोदी जी शायद आपको भी ऐसा करना चाहिए ताकि लोग आपको चाहने लगे। हालांकि आज के ज़माने में कहा जाता है कि मोदी जी को भी बहुत लोग चाहते हैं, लेकिन एक्चुअल में बहुत सारे लोग नाराज़ भी हैं। खैर ये तो सियासत तौर पर होगा, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि मोदी जी को भी लोग बहुत चाहते हैं। वही पसंद की जब बात आती है तो इन्हें गुलाब का फूल बहुत पसंद है और वो बच्चों से सबसे ज़्यादा प्यार करते थे। इसीलिए मैंने दर्शकों उस पर तस्वीर लगाई है कि बहुत सारे बच्चे हैं जो मुस्कुरा रहे हैं और नेहरू जी को सबसे ज़्यादा पसंद भी था, इसलिए उनके जन्मदिन पर पूरे देश में बाल दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। पूरे देश में हम जानते हैं कि हमारा जब बच्चा अच्छा होगा, वो शिक्षा बेहतर प्राप्त होगा, तभी देश जो है विश्वगुरु बन पाएगा। और इसीलिए मैं बार बार मोदी जी को भी इसमें ला रहा हूं कि कम से कम आज जो शिक्षा व्यवस्था का हाल हो गया है, कम से कम वो बेहतर हो जाए, ताकि हमारे बच्चे की जो परवरिश है स्कूली में वो ज़्यादा बेहतर तरीके से हो जाए। अब सवाल ये भी है कि आखिर देश के पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को क्या जो है फूल बहुत ज़्यादा पसंद था और इसीलिए जो है इस पूरे देश में उनके जन्मदिन पर जो है बाल दिवस मनाया जाता है। और आज के दिन में जो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, इसे खूब तुलना होती है, कंपैरिजन होता है, कंपेयर किया जाता है कि कौन बेहतर है कौन नहीं है। दर्शकों, आप जब नेहरू जी के बारे में जानते होंगे, हालांकि वीडियो लंबा हो जाएगा, इसीलिए मैं चाहता हूं कि आप उनके बारे में ज़रूर जानते होंगे और मोदी जी के बारे में तो जानते ही हैं, तो आप हमें ज़रूर बताइए कि वाकई में जो नेहरू जी को पसंद था या है और उस बेस पर, और मोदी जी बार बार नेहरू जी का नाम लेते हैं, वो आप जानते हैं, इसको आप कैसे देखते हैं, ये हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। साथ ही ये भी बताइएगा कि क्या वाकई में पंडित नेहरू जी के बारे में जो आप जानते हैं, इसके अलावा जो गुलाब उन्हें पसंद था, बच्चे पे बहुत पसंद थे, इसके अलावा जो आपको खास बात पसंद था, हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहे NEXT nine news. नमस्कार।
देखा दर्शकों आपने, उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। अब देखना यही होगा कि दो हज़ार चौबीस का चुनाव करीब है, कम से कम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब तो नेहरू जी का नाम न ले, वो भी नेहरू जी की तरह कुछ ऐसा कर ले जो उनके नाम पे कुछ मनाया जाए। मन की बात वो भी करते हैं, लेकिन मन की बात में लोगों के मन की बात जाना कहाँ जा जाता है। आज के नौजवान दस से पंद्रह हजार की नौकरी करने के लिए रो रहा है, वो बिहार से यूपी, यूपी से दिल्ली, लेकिन फिर भी नहीं मिल रहा। नेहरू जी ने कुछ तो ऐसा किया था जो लोगों का कम से कम पेट पल जा रहा था। मोदी जी आप भी कुछ ऐसा कर दीजिए। लेकिन दर्शकों देखिए, नेहरू जी के बारे में लोग लाख कुछ बोले, लेकिन जो देश के लिए वो करके गए हैं, जो बच्चों के लिए करके गए हैं, जो आपने खास रिपोर्ट में देखा, वो शायद आज के ज़माने में होना या होता हुआ दिखता मुश्किल लग रहा है। दर्शकों, इस खास रिपोर्ट में, इस वीडियो में आपको क्या लगा नेहरू जी के बारे में जो हमने बताया, आप क्या उससे सहमत है? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, हम आपका जवाब भी जरूर देंगे। लेकिन अभी के लिए हमें दीजिए इजाजत और आप देखते रहें NEXT nine news. नमस्कार।